दोस्तों पैसा कमाने के लिए सिर्फ बताईवे ओडर पर काम नहीं करना चाहिए बलकि खुद को ऐसा बनाओ कि आप लोगों को काम दो और तब पैसा आए देखो पैसा तो कहीं से भी कमाया जा सकता है मैटर ये रखता है कि आप कितना कमाना चाहती हो किसी ओफिस में काम करके आप इतना पैसा नहीं जोड़ सकते कि आप अपनी मर्जी की गाड़ी ले लो या कहीं गूमने निकल जाओ पर आपका खुद के बिजनिस पर फोकस करना आपको हर तरीके से पैसा कमाना सिखा सकता है गुलामी करके सिर्फ जरूरते पूरी होती है और मालिक बनकर खुआईशे फैसला आपके हाथों में है आप करना क्या चाते हो देखो यार अगर आप बहुत पैसा कमाना चाते हो कोई भी बिजनिस करके उसमें सकसेस होना चाते हो तो ये वीडियो आपके लिए है इस वीडियो में आपको जो मैं बताने जा रहा हूँ आपको उन चीजों पर फोकस करना ही होगा जो बिजनिस के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है आज इस वीडियो में आपको मैं कुछ ऐसी बाते बताऊंगा जो आपका खुद का बेनिस तयार करने में मदद करेगी तो जुड़े रहिए इस वीडियो में अंति तक तो चलिए दोस्तो शुरू करते हैं दोस्तो सबसे पहले है बेचने का तरीका आपको आना चाहिए ये मैं आपको एक स्टोडी से समझाना चाहता हूँ ये कहानी एक जोन नाम के पेंटर की है जोन जब 16 साल का था तो उसके पिता ने उसे एक नोर्मल ड्रो की हुई एक ड्राइंग दी और उससे पूशा कि ये कितने की होगी जोन ने कहा एक डोलर उसके पिता ने कहा कि जाओ इसे दो डोलर की बेच कर आओ जोन गया और उसे थोड़ा पैंसिल शेड करके उसे थोड़ी और बैतरिन की और जाकर उसे दो डोलर में बेच दिया कुछ दिनों मत पिता ने उसे सेम ड्रेंग दुबारा दी और कहा कि इसे बीस डोलर की बेच कर आओ जोन ने थोड़ा दिमाग लगाया उसमें कलर भरे और बहुत ही खूप सूरत बना कर उसे बाजार में 20 डोलर की बेच आया पिताजी बहुत खोश हुए अब कुछ दिनों मत पिताजी ने उसे बैसी ही ड्रेंग दुबारा दी और कहा कि इसे 200 डोलर की बेच कर आओ अब जोन को काम थोड़ा मुश्किल लग रहा था पर वो हारा नहीं उसने दिमाग लगाया उसने फिर से खूप सूरती से उसमें रंग बरे और उसे ऐसी जगा ले गया जहां कुछ फिल्मिस सितारे देखने को मिल जाते हैं उसने वहाँ पोच कर उनमें से किसी से पेंटिंग पर साइन करवा लिया और बाजार में उस पेंटिंग को साइन की वज़ा से 1200 डोलर का बेचा मतलब यहर आपका चीज़े बेचने का तरीका आपके प्रोड़क्ट प्रेजेंट करने का तरीका आपके मार्केट खुद ही खड़ी कर देता है इसलिए चीज़ों को बेचना उनको किस तरीके से बेचा जा सकता है ये चीज़े आपको आने ही चाहिए इसके बाद है बिजनिस के लिए सबसे ज्यादा जरूरी चीज है काम की जाच परताल पहले ये सोचो कि आपको करना क्या है क्या बिजनिस करना चाते हो किस फिल्ड में आपको लगता है कि आप अपना सिक्का जमा सकते हो आप जिस भी चीज का बिजनिस करना चाहते हो उसी चीज के बारे में पता करना शुरू करो बिजनिस के सबसे most important चीज होती है जगा आप कोई भी काम शुरू करने से पहले ये तैय कर लो कि आप किस जगा वो बिजनिस शुरू करोगे अब आपको काम करना हो कपड़े का और आप शोब उपन कर लो किसी ऐसी जगाँजा सिर्फ खाने के चीज़ें मिलती हो तो ऐसी जगाँ तो आपकी दुकान नहीं चल सकती ना जार जंग जीतने के लिए आपको जंग के मैदान में उतरना ही होगा मतलब ऐसी जगा बिजनेस शुरू करना होगा जहाँ अल्रेडी वो समान मिलता हो और फिर वहाँ काम करेगी आपकी सेवाएं बिजनेस का सीधा सा मतलब होता है सेवा आप यतनी भैतर सेवा दोगे उतना ज्यादा पैसा आएगा आपको क्वालिटी और प्राइस पर फोकस करना होगा क्वालिटी वो देनी होगी जो वहाँ कोई नहीं देता वो प्राइस वो रखना होगा जितना वहाँ किसी का ना हो मतलब कम नाम में अच्छी चीज़े देकर आप अपना पहला कदम जमा सकते हो ग्रहक को वो चीजे दो जो वो चाहता है आपने एक बर मार्केट समझ ली तो आपको अपने चीजे बेचने से कोई नहीं रोप पाएगा हर चीज में क्वालिटी सबसे जरूरी चीज होती है जो हर कस्टमर को आपसे बान देती है आपको अपने customers को वो चीज़े देनी होगी जो उसे बहुत ही ज्यादा आकर्शित करे जिसे देखने या लेने के बाद उसे ये feel हो कि आगे कि सारी चीज़े भी आपसे ही लेनी है तब ये आपका business बहुत जोरों से चलेगा तो दोस्तो आई होब आपको ये वीडियो पसंद आई होगी वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और कमेंट करो इसके साथ ही हमें Instagram पर फोलो करना ना बोलें Instagram का लिंक आपको description में मिल जाएगा तो अभी के लिए बस इतना ही मैं मिलूँगा आपसे नई वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद